दोस्तों अगर आपने YouTube पर एक नया चैनल बनाया है और जो चैनल आपने बनाया है वही चैनल जब आप YouTube पर जाके सर्च करोगे तो ये चैनल देखने को नहीं मिलता है। तो ये चैनल देखने के लिए क्या सेटिंग करना होता है और कैसे ये चैनल search करने के बाद आपके सामने आप देख सकते हो या किसी अनदर मोबाइल फ़ोन में जब आप जाके सर्च करोगे तो ये चैनल कैसे मतलब देखने को मिलता है, इसके लिए एक अलग से सेटिंग है। ये सेटिंग आपको ऑन करना पड़ता है तो भी जाके दोस्तों आप जब YouTube पर जाके सर्च करोगे आपकी जो चैनल है, चैनल का नाम जब आप सर्च करोगे तो भी आप देख सकते हो। तो इसके लिए दोस्तों देखिए एक छोटा सा मैं उदाहरण लेता हूं और उसके बाद दोस्तों आपको मैं वीडियो दिखाता हूं कि कैसे ये सेटिंग करना है। दोस्तों देखिए किसी स्कीम या किसी सरकारी किसी एक चीज़ के लिए जब आप अप्लाई करोगे तो अप्लाई करने के बाद दोस्तों उस लिस्ट में जब आपका नाम आएगा तो भी जाके आप ये उम्मीद कर सकते हो कि आपको ये चीज़ मिलेगा। तो सेम इसी तरह जब आप YouTube channel क्रिएट करोगे YouTube पर तो जब तक ये नाम देखने को नहीं मिलता है, जब सर्च करने के बाद आपके नाम जब सामने नहीं आता है तब तक आप इस चैनल के ऊपर आप उम्मीद नहीं कर सकते हो। तो इसके लिए दोस्तों ये सेटिंग के लिए आपको मैं स्क्रीन रिकॉर्ड के माध्यम से दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले तो मैं स्क्रीन रिकॉर्ड ओपन कर लेता हूँ। यहाँ मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड ओपन कर लिया है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है कि ये सेटिंग करने के लिए क्रोम ब्राउज़र आपको सिंपली ओपन करना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद दोस्तों सिंपली आपको सर्च बार में टाइप करना है, जैसे कि S T U studio dot YouTube dot com, इतना ही दोस्तों आपको टाइप करना है। चलिए मैं यहाँ टाइप कर लेता हूँ। जैसे मैंने टाइप किया है यहाँ आप देख सकते हो कि दो ऑप्शंस आ चुका है। जैसे कि नीचे एक ऑप्शन देखिए, यहाँ देखिए कंटिन्यू टू स्टूडियो, तो सिंपली आपको कंटिन्यू टू स्टूडियो पर क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू टू स्टूडियो पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए लोडिंग ले रहा है। उसके बाद दोस्तों ये लोडिंग लेने से पहले आपको थोड़ा बहुत वेट करना है क्योंकि ये हर एक मोबाइल फ़ोन पर टाइम लेता है ओपन होने में। तो यहाँ आप देख सकते हो, तो जैसे कि दोस्तों ये देखिए एक मतलब अलग है। तो अगर इस मतलब क्रोम ब्राउज़र पर अगर आपके जो चैनल है ये ईमेल आईडी लॉगिन नहीं है तो दोस्तों आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ लॉगिन कैसे करना है। तो दोस्तों यहाँ आपको मैं दिखाता हूँ, जैसे कि मैं ज़रा जूम करता हूँ और जूम करने के बाद दोस्तों यहाँ आप देखिए एक ऑप्शन मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि यहाँ देखिए डी है, तो यहाँ आपको सिंपली क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक करता हूँ। जैसे दोस्तों मैंने क्लिक किया है यहाँ देखिए स्विच अकाउंट, तो सिंपली आपको स्विच अकाउंट पर क्लिक करना है। तो स्विच अकाउंट पर जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन पर जो भी ईमेल आईडी है, जिस ईमेल आईडी यानी जिस ईमेल आईडी से आपने चैनल बनाया है वही ईमेल आईडी आपको चूज़ करना है। चलिए मैं यहाँ चूज़ कर लेता हूँ। चूज़ करने के बाद दोस्तों यहाँ देखिए YouTube होके रिडायरेक्ट करके इस पेज पर लेके चलता है। तो यहाँ दोस्तों आपको कुछ सेकंड वेट करना है। चलिए कुछ सेकंड वेट करते हैं, ये ओपन होने में थोड़ा बहुत टाइम लगता है।
तो पूरा वीडियो देखिए तो भी जाके आप मतलब ये सेटिंग कर सकते हैं और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट दिन से आप चैनल जब आप सर्च करोगे तो भी आप देख पाएंगे। तो यहाँ देखिए चैनल की जो डैशबोर्ड है ओपन हो चुका है। इसके बाद दोस्तों मैं ज़रा जूम करता हूँ और यहाँ दोस्तों नीचे एक सेटिंग देखिए, लेफ्ट साइड पर नीचे एक सेटिंग देखिए, सेटिंग की आइकन है। जैसे यहाँ देखिए एक सेटिंग है, तो सिंपली आपको क्या करना है, इस सेटिंग पर क्लिक करना है। इस सेटिंग्स पर जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ देखिए कुछ ऑप्शंस आया है। तो यहाँ दोस्तों मैं ज़रा जूम करता हूँ और आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ देखिए सबसे ऊपर देखिए जनरल है, जैसे कि यहाँ जनरल है, इसके बाद चैनल है और इसके बाद अपलोड डिफ़ॉल्ट है। तो आपको क्या करना है कि सिंपली आपको चैनल पर क्लिक करना है। चलिए मैं चैनल पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे दोस्तों आप चैनल पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो कि कुछ कीवर्ड दिया गया है, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हो। चलिए मैं ज़रा हाईलाइट करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ कुछ कीवर्ड दिया गया है। तो ये जो कीवर्ड है ये सर्च में आने के लिए मेन कीवर्ड होता है। तो आपको मैं बताता हूँ कि ये कीवर्ड मतलब क्या काम करता है और कैसे ये किन किन कीवर्ड यहाँ पर टाइप करना है। दोस्तों देखिए जो भी है, जैसे कि मेरा जो चैनल है Tech Ind Sahid, तो Tech Ind Sahid मतलब तीन चार प्रकार से आपको लिखना होता है। सबसे पहले कैपिटल लेटर्स में लिखना है Tech Ind Sahid, जो आपका चैनल नाम है वही आपका लिखना है। मैं एग्जाम्पल के हिसाब से आ, तौर पर आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ। जैसे कि मैंने Tech IND Sahid capital letters में लिखा है। इसके बाद दोस्तों मैंने लिखा है Tech Ind Sahid, first जो लेटर है कैपिटल, उसके बाद बाकी स्मॉल लेटर से। इसी तरह दोस्तों मतलब घुमा फिरा के आपके जो चैनल का नाम है जो भी आपने रखा है वही घुमा फिरा के रखना है। और बाकी जो कीवर्ड है दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो मैंने बहुत सारे कीवर्ड यहाँ डाला है। तो ये मतलब कौन सा कीवर्ड है, जिस कैटेगरी में आप वीडियो अपलोड करना चाहते हो आपके चैनल पर वही कैटेगरी के रिलेटेड यहाँ आपको कीवर्ड डालना है। जैसे कि मैं YouTube ट्यूटोरियल इस चैनल के ऊपर मैं अपलोड करता हूँ तो यहाँ देखिए YouTube, YouTube how to grow YouTube 2022, YouTube channel, new YouTube channel grow कैसे करें। तो इसी तरह दोस्तों मैंने कीवर्ड यहाँ पर डाला है। तो सेम इसी तरह दोस्तों आपको डालना है और जो आपका चैनल नाम है घुमा फिरा के तीन चार बार यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट दिन से आपके चैनल जो है सर्च में देखने को 100% मिलेगा। तो आपको मैं अभी दिखाता हूँ कि मतलब चैनल कैसे आता है। तो चलिए मैं YouTube ओपन करता हूँ। YouTube ओपन करने के बाद दोस्तों मैं यहाँ सर्च करता हूँ, जैसे कि T E C H tech I N D, इसके बाद मेरा नाम मैं टाइप कर लेता हूँ और इसके बाद दोस्तों मैं सर्च करता हूँ। जैसे दोस्तों मैंने सर्च किया है दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो सबसे टॉप पर देखिए मेरे चैनल का जो लोगो है यहाँ आप देख सकते हो ये आया है और यहाँ चैनल नाम है, सब्सक्राइब भी है। तो इसी तरह दोस्तों इस सेटिंग्स के कारण यहाँ दिखाई देता है। तो दोस्तों एक छोटा सा वीडियो आप लोगों को मैं मतलब प्रोवाइड किया है और वीडियो कैसा लगा है जरूर इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में राय जो भी है आपको बताना है। और वीडियो आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट किसी अनदर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।